करनाल के असंद हलके के छोटे से गाउं थर्वा माजरा से निकल कर बोलीवुड और साउथ की फिल्मों में अपना विशेश थान बनाने वाले विक्रम जीत विर्क ने आज करनाल में प्रेस वार्था कर अपनी आने वाली फिल्म ज्राइव की जानकारी दी देश के सबसे बड़े प्रोडक्शन हाउस धर्मा प्रोडक्शन के बैनर के साथ पसीद निर्माता करन जोहर द्वारा नेटफ्लिक्स के लिए बनी देश की पहली बड़े बज़ट की फिल्म ज्राइव में विक्रम जीत विर्क ने पहली बार नायक की भूमी का निभाई है तरुन मन सुखानी द्वारा निर्देशी चार दोस्तों की कहानी कहते ही इस थ्रीलर फिल्म में सुशांत राजपुत के साथ जैकलीन फरनेज त्वाव विक्रम जीत विर्क के साथ सपना पपजी नायका के रोल में है इसके अतरिक्त बोनम इरानी वाव पंकस त्रीपाठी ने इस फिल्म के लिए काम किया है फिल्म में विक्की संदू के नाम से रोल कर रहे विक्रम जीत विर्क को इस फिल्म के लिए स्पैशल लुक दिया गया है और उसके पूरे शरीर पर टैट्टो के निशान बनाये बालो वाले लड़के की तालाश थी और जब उनका ओडिशन हुआ तो उनकी लुक को बहुत पसंद किया गया नेट्फिलिक्स के लिए पहली बड़ी फिल्म होने के कारण पूरी इंड्रस्टी की इस पर नजर है क्योंकि इसकी सफल तक से फिल्म निर्मान में एक नए अध्याय की शुरुआत हो जाएगी इस फिल्म का एक गीत मकना आजकल यूट्यूब पर चाया हुआ है जिसके शूटिंग इसराइल में की गई है यह है पहली भारते फिल्म है जिसके शूटिंग इसराइल में हुई है मेरी एक बॉलिवूड की हिंदी फिल्म आरही है इसका नाम है ड्राइग उसमें मेरे साथ है उसको शुषान सिंग राजबू जैकलिक फर्नाडेस सपना पपी बमन इरानी यह फिल्म एक नॉम्बर को नेट्फिक्स पर रिलीज होने वाली है और उसके रिगाड़ी है हम ल कुछ है सने संदेश का कुछ है कि लोग में कुछ बताईए यह फिल्म एक चार स्ट्रीट कार रेसर्स के उपर अधारित है चार दोस्त होते हैं जो बेसिकली ड्राइवर्स हैं स्ट्रीट कार रेसिंग करते हैं वो उनका पैशन से कैसे भी कह सकते हैं उनका शौक है उस पर अधारित है फिल्म इसको डिरेक्ट किया है तरुन मन्सुखानी ने जिनने इससे पहले दोस्ताना डिरेक्ट करी थी और प्रड्यूस किया है करन जोहर ने धर्मा प्रोडक्श जान्त और हम हम चारों बेसिकली में मुख्या वो मिकाव में हैं तो बहुत मजा आया है सब के साथ काम करके और काम ना करता हूं कि सबको यह फिल्म पसंद आएगी यह नेट्ट्विक्स पर रिलीज हो रही है फ्रस्ट ममबर को इसका इसके दो गाने ऑलरीडी रिलीज हो चुके हैं यूट्यूब पे पहला गाना मखना जो की पब्लिक लोगों के बारा दुआरा बहुत सरहा गया है हुई थी है यह हमारी हमने पहली बार एक गाना शूट किया था मापे और बस अभी आप सब के रिव्यूज बताएं या बताओगे कैसी फिल्म है करनाल में आए हैं आप आज अब अब अधिन निफागी और से बैठें आपके साथ तो प्रमोशन के लिए क्या कुश कहना च मैं हर दो तीन मेने के बाद मैं करनाल जरूर आता हूँ क्योंकि मुझे मेरा जो शहर है मेरा गाओं है मुझे उससे बहुत लगाव है मैं अपने दोस्तों से अपने रिष्टेदारों से सबसे मिलना मुझे बहुत पसंदा तो मैं हमेशा कोशिश करता हूँ एक साल में चार से पांच बार मैं करना जरूर हाँ और इस बार मैं आया तो मेरी फिल्म भी रिलीज हो रही है तो हमारी बात्चीत हुई पनुजी की तो हमने सोचा कि क्यों ना सबको बटाया जाए कि हमारी फिल्म आ रही है और आप सबको बटाया जाए और सब इस फिल्म को देखे है तो मेरी सबसे यही रिक्वेस्ट है कि यह, मैंने बहुत सारी तेलगू फिल्मों में काम किया है, जो डब होके काफी सारे हिंदी चैनल्स पर आती है, सबने जरूर कोई फिल्म जरूर देखी होगी, काफी टीवी सीरिल में काम किया है, मैंने काफी टीवी सीरिल में काम किया ह तो यह मेरी पहली As a Hero Bollywood की फिल्म है बहुत बड़ी फिल्म है काफी दमदार एक्शन है इसमें बहुत सारे गाड़ियों के स्टंट है और मैं आप सबसे यही कहना चाहता हूँ कि आप प्लीज 8 November को Netflix पे इस फिल्म को ज़रूर देखिए और J.B.D. Banquets लाए है Incredible Marriage Palace Raj Gharana and the finest banquet hall Jyoti Garden World Class Catering Century Air Condition Lush Green Lawns State-of-the-art Lightning A perfect venue for wedding, launching and parties Raj Gharana and Jyoti Garden A J.B.D. Banquets Enterprise Aisai hi latest program पाने के लिए Bell Icon को खिलिक कर हमारी चैनल